नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है फिर से आपके ही अपने YouTube channel Sargam records पर। दोस्तों, मैं आपका अपना होस्ट एंड दोस्त अजीत शर्मा। दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जो कि आपने हमारे इस चैनल को इतना प्यार दिया, इतना सपोर्ट कर रहे हो, और ये प्यार, ये आशीर्वाद आप यूं ही देते रहना। चलिए, आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं रामायण नहीं महाभारत को लेकर, क्योंकि आप सभी के काफ़ी सारे comment भी आए कि आप महाभारत के बारे में कुछ बताइए। तो चलिए, आज का वीडियो महाभारत से लेके है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को बेफिक्र होकर सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि रामायण, महाभारत, विष्णु पुराण और श्री कृष्णा के जुड़े हुए हर रोज़ वीडियो हम लेके आते हैं। तो देर किस बात की, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें, जिससे हमारा वीडियो हर रोज़ आपके मोबाइल में बड़ी आसानी से पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो।
दोस्तों, आपके कई दिन से मैसेज आ रहे थे कि आप महाभारत के सुदर्शन चक्र के बारे में बताइए, जो कि कृष्ण जी ने धारण कर रखा था। चलिए आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सुदर्शन चक्र भगवान श्री कृष्ण के उपरांत कहाँ चला गया, महाभारत के बाद सुदर्शन चक्र का क्या हुआ।
महाभारत
चलिए आज के वीडियो में हम यही आपको बताते हैं। दोस्तों, कहते हैं सुदर्शन चक्र एक ऐसा अस्त्र था जो कि भगवान श्री कृष्ण की उंगली के निकलने के बाद अपना काम पूरा करके ही वापस आता था। यानी जब ये उंगली से निकल गया उसके बाद लक्ष्य का पीछा करता हुआ उसका काम तमाम करके ही वापस आता था। तो चलिए बताते हैं आपको आज सुदर्शन चक्र के बारे में अनसुनी बातें, क्योंकि इस चैनल पर आ जाने के बाद अनसुनी बातें अब अनसुनी नहीं रहेंगी। तो हम आपको बता दें, सुदर्शन चक्र एक ऐसा अस्त्र था जो कि प्रभु श्री कृष्ण जी की उंगली पे विराजमान था। उसको छोड़ा नहीं जाता था, वो आदेश से जाता था और आदेश से अपना काम करके वापस श्री कृष्ण जी की उंगली पर आ जाता था। यह चक्र किसी भी चीज़ को ख़त्म करने की क्षमता रखता था। ये तो हुए सुदर्शन चक्र के काम। अब बात ये आती है कि इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, मतलब ये आया कहाँ से। तो चलिए आपको ये भी बताते हैं। ये बताने से पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि आज का हमारा टारगेट है 500 लाइक का। क्योंकि आप ये तो जानते ही हैं कि हम ऐसी वैसी चीज़ नहीं लेके आते, हम लेके आते हैं आध्यात्मिक बातें। चलिए अब बात करते हैं सुदर्शन चक्र की उत्पत्ति कैसे हुई। जैसा कि पुराणों में बताया गया है कि भगवान विश्वकर्मा ने सूर्य के तेज से तीन चीज़ों का निर्माण किया। पहला पुष्पक विमान, दूसरा भगवान शिव का त्रिशूल और तीसरा ये चक्र। ये तो बात हुई कि सुदर्शन चक्र की उत्पत्ति कैसे हुई। अब बात ये आती है कि महाभारत के बाद सुदर्शन चक्र का क्या हुआ। इसका जवाब मिलता है भविष्य पुराण में। कहते हैं जब भगवान श्री कृष्ण ने देह त्याग किया तो उस वक्त वो सुदर्शन चक्र भी वहीं पे दफन हो गया। भविष्य पुराण में तो ये भी लिखा हुआ है कि कलयुग में भगवान जब कल्कि रूप में अवतार लेंगे तो सुदर्शन चक्र उनके साथ आएगा। आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा। और हाँ, अधिक जानकारी के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं कल एक नए वीडियो में। तब तक आप मस्त रहें, व्यस्त रहें और ज़बरदस्त रहें। जय श्री राम।